गुड इवनिंग बच्चों, मेरा नाम नेहा है। KTDT यूट्यूब चैनल पे मैं हर सैटरडे को वीडियो सॉल्यूशन के लिए आप सबसे मिलती हूँ और KTDT के ऐप पे ही cet के लिए स्पेशल बैच भी चल रहा है, तो आप में से अगर किसी ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि उसमें बहुत सिलेक्टेड और शानदार तरीके से वेटिकन की पूरी टीम आपको टेस्ट पास कराने से लेके हम अब की बार कोशिश कर रहे हैं कि कुछ टॉपर्स भी हरियाणा को दे पाएं अपनी संस्था और राजेश जी की मदद से। तो राजेश जी, जिन्हें आप ताऊ के नाम से जानते हैं, तो उन्होंने काफ़ी काफ़ी ज़्यादा कोशिशें की हैं आप सभी के लिए। तो KTDT app पे वो बैच लाइव चल रहा है और वेटिकन रोहतक में वो ऑफलाइन चल रहा है। वैसे तो काफ़ी सारे बच्चों ने उसमें एनरोल करा लिया है, फिर भी किसी को अभी तक पता ना लगा हो तो उस बैच को पक्का आप ज्वाइन कर लीजिए, खूब बेनिफिट आपको महसूस होने वाला है। अब हम आज के टेस्ट के सॉल्यूशन की बात कर लेते हैं बच्चों, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन लिख रखा है, Amit is in a great dash about whether to go for the party और नॉट। अमित इस बहुत बड़े कंफ्यूजन में है कि इस पार्टी को अटेंड करूं या नहीं करूं। जैसे आप में से कुछ इस कंफ्यूजन में होंगे कि cet के उस लाइव बैच को अटेंड करूं या नहीं करूं, तो पक्का करो, उसमें तो कोई कंफ्यूजन की बात है ही नहीं। यहाँ पे हमें कंफ्यूजन के लिए शब्द चुनना है, तो कंफ्यूजन के लिए हमारा जो ऑप्शन है वो बनेगा डायलेमा, क्योंकि डिप्रेशन निराशा को कहते हैं, डिस्ट्रेस परेशानी, कष्ट या दुख को कहते हैं, पेन दर्द को कहते हैं, तो वो कंफ्यूजन में है, इसलिए आपका आंसर बनेगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, select the option that expresses the given अच्छा पैसिव करना है, लिख रखा है children like to play games all the all the time. वैसे तो वॉइस के बारे में मैं बहुत बार बता चुकी हूँ अपनी कई सारी वीडियोस में कि अगर आप हरियाणा के लेवल की वॉइस करना चाहते हो तो एक 10 या 15 मिनट की वीडियो मैंने अपने चैनल पे डाली हुई है। अपने चैनल से मेरा मतलब वेटिकन संस्था रोहतक के चैनल की मैं बात कर रही थी, उस पे 20 मिनट में मैंने वॉइस का ना मोटा मोटा सार दे रखा है बेटा। तो हरियाणा के लेवल का वॉइस तो उसी वीडियो से सॉल्व हो जाएगा। अगर आप में से किसी के भी वॉइस बहुत खराब है तो प्लीज उसको जाके सुन लेना, तुम्हें बहुत हेल्प मिलेगी। अब उसमें मैंने 5 बेसिक रूल दे रखे हैं, जिसमें सबसे पहला रूल टेंस से रिलेटेड मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट बताती हूँ। अब टेंस से रिलेटेड रूल की मदद से ही इसको हम सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखो। लाइक जो है यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म है और फर्स्ट फॉर्म का जो पैसिव है बेटा वो इज एम आर से होता है। ऐसा उस वीडियो में मैंने सिखा रखा है कि जहां पे भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई देना उसे पैसिव आप करोगे इज एम आर की मदद से। अब मेरा ऑब्जेक्ट गेम्स है तो इसके लिए इज और एम तो लग नहीं सकता, यानी वो ऑप्शन चुनना है जिसमें गेम्स के साथ क्या लगा है, आर। तो कौन सा ऑप्शन है, ये नहीं, ये नहीं, इसमें गेम्स के साथ आर लगा है, इसमें चिल्ड्रन के साथ लगा है, तो हमें एक झटके में अपना सही आंसर मिल गया सी।
English को लॉजिकली करना होता है बेटा। अगर आपके कॉन्सेप्ट या हिंदी अच्छी नहीं है तो ट्रिक्स और लॉजिक से करो, क्वेश्चन जल्दी भी हो जाता है और टेंशन भी कम लेनी पड़ती है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो गया है सी। थर्टी एट्थ क्वेश्चन लिख रखा है, I suggested her two dash dates. उसने दो डेट्स बताई उसको, both in the coming month, दोनों ही आने वाले महीने में, just a few days dash from each other. उसने उसको एक महीने में दो डेट्स बताई और दोनों एक दूसरे से थोड़ी कम दूरी पर थी, यानी आगे पीछे थोड़ी सी। अब इससे रिलेटेड ऑप्शंस हमें फिल करने हैं। अलार्मिंग नहीं हो सकता बेटा, क्योंकि अलार्मिंग का मतलब होता है चेताना, और चेताया तब जाता है जब कोई सो रहा हो, तो यहाँ ऐसा कोई इशारा हमें नहीं मिल रहा है। एडवर्स का मतलब तो उल्टी डेट्स बताई, नेगेटिव सेंस भी हमें कहीं नहीं मिल रही। अल्टरनेटिव हो सकता है, क्योंकि टू अल्टरनेटिव डेट्स का मतलब दो अलग-अलग तिथि उसको दी गई, जिसमें से अपार्ट फ्रॉम ईच अदर, बिल्कुल एग्जैक्ट ऑप्शन नहीं है, दोनों एक दूसरे से अलग थी, बिल्कुल ही दूर दूर थी, मतलब एक तीन थी तो दूसरी तेईस थी, इतना फर्क था। तो हमारा सही ऑप्शन बन जाएगा बेटा अल्टरनेटिव और अपार्ट। ये कोई ग्रामर बेस्ड लॉजिक नहीं है, ये वोकैब बेस्ड फिलर है, जिसमें आपको वोकैब के शब्दों की समझ ठीक ठाक होनी चाहिए, तो आपको ये फिल करना आ जाता है। इस तरह के क्वेश्चन उन बच्चों के लिए रिस्क होते हैं जिन्होंने English को बहुत कम समय दिया होता है। अगर आपने ठीक ठाक टाइम दे रखा है, बढ़िया English में मेहनत कर रखी है, तो बहुत आसान क्वेश्चन है। अगर English में मेहनत कम कर रखी है ना बच्चों, तो ये क्वेश्चन आपको समझ ही नहीं आता, ये पूछ कहाँ से लिया, ये कौन से टॉपिक का है। तो ये किसी टॉपिक का नहीं है बेटा, ये सिर्फ वोकैब की बेसिक अंडरस्टैंडिंग पे बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट हमसे पूछा गया है गेट अवे। गेट अवे का मतलब निकलो यहाँ से या चले जाओ, यानी उस जगह को छोड़ दो। ये एक फ्रेज है ग्रामर में, और सॉरी वोकैब में ईडियम्स और फ्रेजेस आते हैं, तो फ्रेजेस को आपने हाईलाइट करके अलग से रीड करना होता है ताकि वो दिमाग में याद हो जाएं। और आजकल तो गेट अवे जो है वो, अ, नॉर्मल से शॉप्स पे जो पैक करके ले जाने वाला सामान है उसके लिए भी यूज कर देते हैं। डाइन इन है या गेट अवे है, डाइन इन यानी अभी और गेट अवे यानी लेके जाओगे, और लेके जाओगे तो उस जगह को छोड़ दोगे, लीव आएगा बेटा। अगला वो हमसे पूछ रहा है, कहाँ से क्वेश्चन शुरू है, यहाँ से। We love to swing from the branches dash the pond. ये क्वेश्चन बहुत शानदार है, प्रेपोजिशन के टॉपिक का क्वेश्चन है और निश्चित है कि cet में प्रेपोजिशन, वॉइस नरेशन और आर्टिकल आएंगे। मैं बार-बार ये चार टॉपिक तुम्हें रिपीट करती रहती हूँ आए दिन हर वीडियो में, तो पक्का पक्का इन चार टॉपिक्स को तैयार कर लो बेटा। दो या तीन क्वेश्चन हो जाएंगे और बहुत बड़ी बात है, चार टॉपिक में से तीन क्वेश्चन हो जाएं, it's a very big फंडा। अब इसको मैं बढ़िया क्वेश्चन क्यों कह रही हूँ, क्योंकि वो हमें कंफ्यूज कर रहा है। बच्चे पोंड को देख के बहुत बार ऑन या इन ले लेते हैं, जबकि यहाँ पे आंसर बनेगा ओवर, क्योंकि क्वेश्चन ये कह रहा है we love to swing.
स्विंग समझते हो? झूलना इधर से उधर। तो पोंड के ऊपर से जाके वापस आ रहा है वो, ना कि उसके अंदर कूद रहा है। उसके अंदर कूदे तो हम इनटू या इन के सोचें। सरफेस एरिया पे बोटिंग वगैरह का इशारा मिले तो हम ऑन लें, हमें ऐसा कोई इशारा नहीं मिल रहा, तो हमारा सही आंसर बनेगा ओवर। नेक्स्ट है बच्चों 41 क्वेश्चन, जिसमें ये हमसे पूछ रहा है एरर, ये लिख रखा है ग्रामेटिकल एरर बताना है, और क्वेश्चन यहीं से स्टार्ट हो गया है शायद। Going to the weekly market in every Tuesday, देखो डेज के नामों पे ऑन लगता है, इन नहीं लगता, तो आप कह सकते हो on Sunday, on Monday, on Tuesday, on Wednesday, इस तरीके से। तो एरर इसी पार्ट में है बेटा, ए पार्ट में, और ये भी क्वेश्चन प्रेपोजिशन का है, देख लो प्रेपोजिशन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है 42, इसमें वो हमसे सिनोनिम पूछ रहा है, किसका? सेलुब्रियस का। सेलुब्रियस का मतलब होता है हेल्दी, स्वस्थ, चुस्त या फायदेमंद। तो हमें फायदेमंद से रिलेटेड ऑप्शन दिखाई दे रहा है बेनिफिशियल, हम इसको इससे सिनोनिम कर देंगे। विकेरियस जो शब्द होता है ये होता है किसी दूसरे की उपलब्धि देख के उसकी तरफ या उसके जैसा सोचना या उसकी तरफ आकर्षित हो जाना, ये शब्द इसके लिए आता है, दूसरे को देख के सीखना बेसिकली। जबकि सेलिब्रियस का मतलब ताकत से रिलेटेड है, और ताकत तो फायदेमंद होती ही है। सरकारी नौकरी एक ताकत ही है ना, पैसा एक ताकत है, ज्ञान एक ताकत है, जबान एक ताकत है, इन्हीं सबसे तो फायदा होता है दुनिया में। तो हमें सेलिब्रियस के लिए अगर सिनोनिम लेना है तो हम क्या ले लेंगे? बेनिफिशियल ले लेंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है या नहीं है? अच्छा ये दो ऑप्शन और सुन लो, पीछे वाले क्वेश्चन के ये दो ऑप्शन है। इंसीडियस चतुर को कहते हैं, चालाक, क्लेवर, और सेप्टिक तो वो सेप्टिक स्किन पे या उस तरीके से सेप्टिक शब्द सुना होगा, सेप्टिक हो गया है, जख्म बिगड़ गया है, वो सेंस में आता है। नेक्स्ट 43, 43 लिखा है unselfish interest in the welfare of others, दूसरे का फायदा सोचने वाले परोपकारी या समाज सेवक होते हैं। तो हमें ऑप्शन में से चुनना है समाज सेवक या परोपकारी, तो हमें आंसर मिल गया है डी। अल्ट्रुइज्म परोपकार या समाज सेवा होता है। सेलिबेसी ब्रह्मचर्य को कहते हैं। ईगोइज्म तो आप समझते ही होंगे, ईगो एक आसान शब्द है। मिसेंथ्रोपिस्ट को ध्यान से समझो, मीजो नफरत और एंथर का मतलब ह्यूमन, इंसानी जाति से नफरत करना, misanthropy. Miso, M I S O, miso, ये रूट वर्ड्स हैं, काम आती है ये वन वर्ड में बहुत। नफरत को कहते हैं और एंथर इंसान को कहते हैं, तो इंसानों से नफरत करने वाला मिसेंथ्रोपिस्ट और इंसानी जाति से नफरत मिसेंथ्रोपी। यहाँ पे हमें लिख रखा है मिसेंथ्रोपी, इंसानी जाति से नफरत। बाकी सही आंसर था बेटा हमारा अल्ट्रुइज्म, क्योंकि उसने लिखा अनसेल्फिश इंटरेस्ट, यानी निस्वार्थ भाव से किसी की मदद करना।
समाज सेवा ही हो सकता है। तो अल्ट्रुइज्म आपका सही आंसर था। अब इस पूरे टेस्ट के सॉल्यूशन में कोई डाउट, समस्या या किसी आंसर में आपको संदेह हो तो आप जरूर जहां ये वीडियो अपलोड हो इसी चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे ही अपलोड होगी, KTDT पे ही, तो आप उस वीडियो के नीचे मुझसे लिख सकते हैं अपना जो भी संदेश है या मैसेज है। मैं हर वीडियो के बाद बोल के जाती हूँ कि अच्छा या सुधार या कमी जो भी हो बता दिया करो, टीचर को हेल्प होती है बेटा उससे। अगर आप कमेंट्स कर दें, अगर आप अच्छा लिख दें तो हम मोटिवेट हो जाते हैं, अगर आप कुछ दाएं बाएं लिख दें तो हम उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। तो जो भी बच्चा रिकॉर्डेड क्लास देखे ज़रूर मुझे कोई ना कोई COMMENT डाल के जाए। Till then bye bye, all the best for your exam. और जाने से पहले एक बार फिर कह रही हूँ, वो बैच हो सके तो ले लो, क्योंकि ज़्यादा पैसे खर्च नहीं होंगे तुम्हारे। एक सैटरडे पे जितना तुम खाने पीने पे लगा देते हो ना किसी की पार्टी में, उससे भी बहुत कम में वो बैच तुम्हें मिल रहा है। तो उस बैच को जाइए, परचेज करिए और नौकरी लग के मुझसे मिलने रोहतक जरूर आइए वापस, ताकि मुझे खुशी हो, मैं और मोटी हो जाऊं तुम्हारी मिठाई खा के। <laughs> बाय बच्चों।